नमस्कार नमस्कार दोस्तों, हमारे ज्ञानवर्धक कार्यक्रम से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें। अधिक जानकारी के लिए Instagram पे फॉलो करें। नमस्कार। सूर्य के मकर राशि में परिवर्तन। MAKAR SANKRANTI के बारे में दो दो चीज़ें सूर्य राशि में परिवर्तन हो रहे हैं। बहुत पावन अवसर है सूर्य का, सूर्य को प्रसन्न करने का। चौदह तारीख को सूर्य राशि परिवर्तन हो करेगा। सूर्य धनु राशि से मकर राशि में परिवर्तन करेंगे। सूर्य को मकर राशि में जाना अपने आप में बहुत बड़ा बदलाव है, वो आध्यात्मिक रूप से बन जाता है। सूर्य हर महीने एक राशि में परिवर्तन होते हैं, यानी बारह महीने में बारह राशि में परिवर्तित करता है। लेकिन मकर राशि में जाते हैं तो MAKAR SANKRANTI जैसा बड़ा त्यौहार मनाया जाता है। उस दिन तिल का दान सबसे बड़ा दान है। ज्योतिष के बाबत में सूर्य का MAKAR SANKRANTI में परिवर्तन करना यानी उत्तरायण में प्रवेश करना महत्वपूर्ण में आप जितना साधना करोगे सूर्य प्रसन्न होएगे। जो ग्रहों का राजा को आप बलवान करोगे तो प्रजा खुशहाल ही रह जाएगी। चौदह जनवरी से ज़्यादा से ज़्यादा सूर्य की उपासना करें और दान करो। आपकी कोई राशि हो, मेष से मीन राशि, कोई भी राशि हो, भले कोई कोई आपका लग्न हो, तो आप सूर्य की उपासना करो। चौदह जनवरी यानी उत्तरायण के दिन आप सुबह जल्दी आदि स्नान करके सूर्य को नमस्कार करिए और ओम सूर्याय नमः का जाप करो। आदित्य हृदय सूत्र का पाठ करो। लाल फूल चढ़ाओ, मिठाई की लाल मिठाई का भोग लगाओ, धूप दीप करो। दान में हो सके तो काली उड़द की दाल, गुड़, रेवड़ी, कोई गर्म वस्त्र आप दान करो। फिर तांबे के कलश में शुद्ध पानी, उसमें रो, रोली, चावल, लाल फूल डालकर सूर्य को अर्घ दो। और सूर्य को दर्द अर्घ देते टाइम समय ऐसा वो पानी आपके पा, पाँव पे नहीं गिरना चाहिए। वहाँ कोई एक पात्र रखो जिसमें वो पानी वहाँ गिर सके, नहीं तो कोई पौधे में गिरे, ऐसी व्यवस्था करो।